So hello everyone, welcome to another video और आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि हम रिकॉइल कैसे बनाते हैं एक वेपन का जैसे कि विए और ने बोला था तो इस वीडियो में स्पेसिफिकली हम रिकॉइल देखेंगे कि हम कैसे बनाते हैं एक गन का बाकी चीज़े जो हैं वेपन से रिलेटेड वो मैं तहली बना चुका हूँ जैसे ये जो तीन वीडियो हैं एक मैंने बताया कि आप शूट कैसे करते हो एंगल वाइस दूसरी वीडियो मैंने बताया कि ये एक वैपन है उसके डिफरेंट मोट्स कैसे होता है लेक वन शॉट बर्स या पिर आटोमेटिक और एक और वीडियो है जिसमें मैंने बताया था कि आप पिक कैसे करते हो वैपन्स तो उन सब के लिए वीडियो अल्रेडी है इसके यहां पर यह तो गनन की कोई जरत है नहीं तो सबसे पहले हम एक पॉइंट कर लेते हैं गन का जहां से वह बुलिट निकलेगी अब जैसे इस करेक्टर में अल्रेडी शूट अनिमेशन है तो हम यहीं से एक एडिट पॉंट कर देते हैं यहां पर एक पॉइंट आइड कर देना शूट नाम का और इसको यहां प्लेस करते हैं जहां से वह बुलिट निकलेगी मतलब गन के इस पॉइंट अब चलते हैं में देखते हैं कैसे बनेंगे रिकॉइल अगरा तो पहले एक बेसिक सा शूट का कोड डाल देता हूं जैसे हम माउस के लेफ बटन से शूट क कर लेना और एडवन्चरगल का जो एक्स पोजिशन है और इन ब्रैकेट के बीच में डबल अपोस्टर भी डालना और यहां पर यह शूट का जो पॉइंट हमने अभी डिफाइन किया है वह आटोमेटिक आ जाएगा इसको कॉपी करके यहीं पर पेस कर देना और यहां पर अचांग चाहिए और इसको कॉपी करके वापिस से पेष्ट करो और यहां पर डाल देना इनवर्ट कंडिशन कि जब वह माउस क्लिक नहीं हो रहा होगा यहां से इसको फिलाल के लिए अटा देते हैं और यहां पर डाल देते हैं ट्रिगर वन्स वाइल ट्रू सेम चीज य और यहां पर हम डालते हैं पहले कि जो animation है Adventure Girl का वो change हो जाएगा shoot पर जब mouse का button क्लिक होगा and जब ये animation finish हो जाएगा ये जो shoot animation है तब हम उसका idle animation चला देंगे अब एक force add करते हैं जिससे bullet चलेगी तो add action पर जाना और डालना add force add 10 angle ये वाला select कर लेना और जो bullet है उसको 0 angle पे 1500 पर second पर भीद देना oh sorry और इसको permanent रखना ठीक है और जब हम recall देंगे तो हम adventure girl पे force लगाएंगे तो इस पर जाना add a force और इसका angle जस्ट opposite कर देना और इसको instant ही rank देना speed इसको दे देते हैं let's say to that's it अब देखते हैं काम करता है कि ने oh as you can see जब bullet निकल रही है तो वो पीछे भी जाते जा रही है as a recoil कह सकते हो और इसको थोड़ा और realistic बनाते हैं यहां पर एक action कर देता हूं यहां पर डालना sound तो play a sound और एक file choose का लाइन से मेरे पास यह gunshot की पड़ी थी तो मैं इसे ले देता हूं और अब देखते हैं कि जब हम शूट करेंगे तो sound भी आएगा gunshot तो ऐसी बनता ही कोई ठीक है that is it for this video मिलता है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर thanks for watching